नमस्कार, मैं Ayurbuzz application तथा charakcoaching nta की ओर से वैद्य धवल धोलकिया आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के सेशन में हम देखेंगे कि Ayurbuzz application को यूज़ कैसे करें, how to use Ayurbuzz application. तो सबसे पहले ओपन द ऐप। आप जब भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले उसकी लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे इमेज में जो दिखाया है उस तरह की अलग-अलग जो है वो साइन मिलेगी। तो इसमें सबसे पहले है माई बुकमार्क। माई बुकमार्क का मीनिंग क्या है, जैसे टेस्ट सीरीज के दौरान आपने कोई क्वेश्चन को बुकमार्क में डाला है, आपको कोई क्वेश्चन हार्ड लगा है, वो सभी क्वेश्चन इसमें ऑटोमेटिकली सेव हो जाएँगे। सेकंड है प्रोफाइल। प्रोफाइल का मीनिंग क्या है, आपने आगे जो भी अपनी डिटेल भरी है वो इसमें दिखाएगी। अगर आप में प्रोफाइल के ऊपर आपका नाम नहीं दिखा रहा है तो उसका मीनिंग यह है कि आपकी एप्लीकेशन जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है प्रॉपरली, या फिर कनेक्टिविटी का इश्यू है। आप में टेस्ट पेपर वगैरह तभी ओपन हो पाएँगे जब ये प्रोफाइल के ऊपर के फेज में आपका नाम उसमें दिखता हो। यहाँ पे तीसरा बताया है टेस्ट सीरीज तथा प्रिपरेशन सेक्शन, जो आपको सिलेबस खत्म होने के बाद जिसकी ज़रूरत पड़ेगी, सिलेबस खत्म होने के बाद इसमें आप डायरेक्टली जा पाएँगे और आप पेपर वगैरह दे पाएँगे। नेक्स्ट वाला है one liner material. One liner जो मटेरियल है उसके अंतर्गत short as a one liner material के फॉर्म दिए हुए हैं जो कि ज़्यादातर पूछे जाते हैं। इसको आप रैंडमली कभी भी या फिर जब आपके पास टाइम कम हो, जब आप अप डाउन वगैरह कर रहे हो, या फिर, अ, दो पेशेंट के बीच का टाइम, ऐसे ऐसे कोई भी समय आप जब भी फ्री है तब आप इसको रेफर कर पाएँगे। नेक्स्ट है वीडियो। वीडियो सेक्शन में हमारे जितने भी सेशन वगैरह होंगे वो वीडियो फॉर्म में अपलोड हो जाएँगे। डेली सेशन वगैरह जितने भी होंगे वह ऑडियो फॉर्म के अंतर्गत ऑडियो सेक्शन में अपलोड हो जाएँगे आपकी बैच के नाम से। नेक्स्ट है कम्युनिटी सेक्शन। कम्युनिटी सेक्शन जो है उसके अंतर्गत जो है मटेरियल वगैरह आपको दिए जाएँगे या फिर आपको कोई टास्क वगैरह दिया गया हो तो वो इसमें डायरेक्टली अपलोड होगा। आपके जितने भी प्रीवियस मटेरियल है वो आपको कम्युनिटी सेक्शन में से बाय सर्चिंग ऑप्शन ऑटोमेटिकली मिल जाएँगे।
अभी एप्लीकेशन की आप राइट साइड में आइए। पहले हमने लेफ्ट साइड वाला देखा, अभी आप जैसे ही एप्लीकेशन में राइट साइड में आएँगे तो आपको यह सब कैटेगरी दिखने मिलेंगी, जैसे जनरल कैटेगरी है, सब्जेक्ट है, संहिता है, मास्टर टेस्ट सीरीज है, single sure category, AIPGT series तथा अचीवर सेक्शन। इन सभी को यूज कैसे करना है और इसमें क्या क्या है, तो सबसे पहले संहिता वाइज क्वेश्चन, जैसे आप इसमें देखेंगे तो इसमें तीसरी कैटेगरी बताई है संहिता। संहिता के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इसमें अलग अलग डिफरेंट संहिता वाइज क्वेश्चन आ जाएँगे, जैसे कि चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, अष्टांग हृदय, अष्टांग संग्रह, भाव प्रकाश, शारंगधर, काश्यप, जितने भी आयुर्वेद की मूलभूत संहिताएँ हैं उन सभी के क्वालिटी क्वेश्चंस इसमें अवेलेबल है। नेक्स्ट है सब्जेक्ट वाइज पेपर या फिर सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन। इसके अंतर्गत आयुर्वेद के जितने भी सब्जेक्ट है उन सभी सब्जेक्ट के अनुसार क्वालिटी क्वेश्चन इसमें ऐड किए गए हैं, जैसे हिस्ट्री ऑफ ayurveda, रसशास्त्र, काय चिकित्सा, first year to fourth year आपके जो भी विषय है उन सभी विषय के क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएँगे। यह सब्जेक्ट वाइज कैटेगरी है। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन है that is single sure category. Single sure category में क्या होगा और या फिर आपको क्या मिलेगा एग्जैक्टली, यहाँ पे सेपरेटली टॉपिक वाइज क्वेश्चन या फिर सेपरेटली आपको अध्याय वाइज क्वेश्चन मिलेंगे। मतलब आपका कोई भी टॉपिक छूटेगा नहीं। आप इसमें देख सकते हैं सुश्रुत सूत्र स्थान प्रथम अध्याय, सूत्र स्थान द्वितीय अध्याय, सूत्र स्थान तृतीय अध्याय, इस तरह से पूरा एक लाइन में पूरा चेन में बना होगा, सभी के सभी अध्याय इसमें आ जाएँगे। इससे फायदा क्या होगा, आपका कोई भी टॉपिक जो है वो आपका अनटच नहीं रहेगा, आप उसको इजीली गो थ्रू हो पाएँगे। तो यहाँ पे डेली पेपर्स जो है या फिर आपका जो डेली टॉपिक्स है या फिर आपके जो अध्याय वाइज टॉपिक है वो आपको कहाँ मिलेंगे, single sure category. Use this category during Monday to Friday. जैसे कि आ, हमारे सेशन में हमने डिस्कस किया है, मंडे टू फ्राइडे के सेशन में हम जितने भी लाइव सेशन लेंगे उसमें जो कुछ भी चीजें डिस्कस करेंगे उसके क्वेश्चन पेपर जो है वो आपको सिंगल श्योर कैटेगरी में आएँगे। नेक्स्ट है वन लेवल अपग्रेड। आपने जैसे प्रीवियसली यह सेक्शन अटेंड कर दिया सिंगल श्योर वाला, तो फिर आपको आगे जाना है, आगे अचीवर सेक्शन है या फिर अचीवर कैटेगरी है, इसमें डिफिकल्ट या फिर हार्ड या फिर न्यू स्टाइल क्वेश्चंस जो है वो ऐड किए गए हैं।
अचीवर सेक्शन आपको कब अटेंड करना है? हर सैटरडे को और संडे को, आफ्टर कंप्लीटिंग और after using single sure category session. जैसे सोमवार से शुक्रवार तक आपने सिंगल श्योर कैटेगरी सेशन खत्म कर दिया, उसके बाद आपको अचीवर सेक्शन में जाना है और उसके क्वेश्चन अटेंड करने हैं। वह थोड़े हार्ड होंगे ताकि आपको यह भी मालूम होगा कि आपने बाय द कॉर्नर पढ़ाई की है या नहीं की है। नेक्स्ट है तीसरा segment important, that is weekly और यूनिट पेपर। आपके सभी वीकली पेपर, सभी यूनिट पेपर कहाँ पे होंगे? मास्टर टेस्ट सीरीज कैटेगरी में। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चरक शारीरस्थान पेपर नंबर टू, सुश्रुत शारीरस्थान पेपर नंबर वन, ये अध्याय का नाम नहीं है, ये पेपर का नंबर है। जैसे कि सुश्रुत शारीरस्थान के यहाँ पे वीकली पेपर सीरीज में आठ से ज्यादा पेपर अवेलेबल है, उसी तरह से चरक के भी ज्यादा अवेलेबल है। तो यह नंबर ऑफ पेपर है। तो आपके जितने भी वीकली सिलेबस के पेपर होंगे वो आपको कहाँ पे मिलेंगे? आपको मास्टर टेस्ट सीरीज में मिलेंगे। मास्टर टेस्ट सीरीज आपको कब अटेंड करनी है? Use this category during on Sunday और after completion of your previous categories. जैसे कि आपने at first single sure attend कर दिया सोमवार से शुक्रवार तक, उसके बाद शनिवार को तथा रविवार सुबह को आपने अटेंड किया अचीवर कैटेगरी, उसके बाद आपको अटेंड करनी है यह मास्टर टेस्ट सीरीज में से वीकली पेपर। अभी आप जैसे कोई क्वेश्चन ओपन करेंगे तो उसमें अटेंड करने के लिए अलग-अलग यह चीजें आपको दिखेंगी। तो इसमें जैसे आप यहाँ पे देख पाएंगे कि सबसे पहले क्वेश्चन डायल बॉक्स है, उसके नीचे उसके चार ऑप्शन है, ऑप्शन के नीचे answered, review, review and answer and not answered, चार दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आंसर का मीनिंग यह है कि आप इस प्रश्न का जवाब देना चाहते हैं। जैसे कि कार्य देश की परीक्षा कितनी है, इसमें आप जैसे आंसर देना चाहते हैं तो आप जो भी आंसर देना चाहते हैं सबसे पहले यहाँ पे आंसर्ड पे क्लिक करना है, उसके बाद वह ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर जाना है। आंसर्ड का मीनिंग यह है कि यह प्रश्न का उत्तर आप देना चाहते हैं। नेक्स्ट है रिव्यू। रिव्यू का मीनिंग क्या है कि जैसे ये प्रश्न में अभी आप कंफ्यूजन में है, अभी आप उसका उत्तर देना नहीं चाहते हैं, आप आगे इसको देखने के बाद इसका उत्तर देना चाहते हैं, तो वो आपका रिव्यू में रहेगा। रिव्यू एंड आंसर में क्या रहेगा, जैसे आपको ऐसा मालूम होता है, आपको ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ पे आंसर में दस भी आ सकता है या फिर ग्यारह भी आ सकता है, तो यहाँ पे आप रिव्यू एंड आंसर कर देंगे, उसके बाद आप बी ऑप्शन पे टिक लगा देंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट में जाएंगे। तो इससे क्या होगा, यह क्वेश्चन फाइनल लॉक नहीं होगा, यह रिव्यू एंड आंसर में है, इसमें आप आगे चेंज कर सकते हैं।
नेक्स्ट है not answered. Not answered मतलब अनअटेंडेड क्वेश्चन। तो आपके जितने भी अनअटेंडेड है वो यहाँ पे नीचे ऑटोमेटिकली रहेंगे, वो आपको आगे जाके आप देख पाएँगे। इसके अलावा आप यहाँ पे स्क्रीन में देखेंगे तो सबसे ऊपर में रिव्यू है, सबसे ऊपर में एक पेन जैसा सिंबल बताया है टाइमर के एकदम साइड वाले, वहाँ पे जो बताया है that is just like a pen symbol, वह आपके सभी के सभी क्वेश्चन जो है वो रिव्यू करने के लिए है। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके रिव्यू वाले जितने भी है वो आपको दिख जाएँगे। उसके एकदम लेफ्ट साइड का जो बटन है, जैसे हम प्ले करते हैं, प्ले के लिए जो ट्रायंगल वाला बटन होता है उसी तरह का बटन है, वो आपको आपके सभी नॉट आंसर्ड क्वेश्चन बताएँगे। आपने पूरे पेपर में कितने क्वेश्चन अटेंड नहीं किए हैं वह आपको दिखाएँगे। तो नॉट आंसर्ड क्वेश्चन के लिए आपको ऊपर डायरेक्टली यह बटन मिल जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो क्वेश्चन के नंबर के हिसाब से आपको वहाँ पे डायरेक्टली ले जाएँगे। नेक्स्ट है सबसे ऊपर, सबसे ऊपर एक पूरा क्लाउड वाला बटन है। जो क्लाउड वाला बटन है वो आपको इंडिकेट करता है सबमिट द पेपर। एक बार जैसे पेपर खत्म होता है तो आपको पेपर सबमिट करना होगा। जब भी आप ये क्लाउड वाला बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका पेपर जो है वो सबमिट होगा, इससे पहले आपका पेपर सबमिट नहीं होगा। इसके एकदम लेफ्ट वाला जो बटन है जिसमें दो तीर आमने सामने है, वो जो दो तीर आमने सामने वाले है वो सिंबल है all questions with proper colour code. जैसे यहाँ पे आपने पूरे आपके जैसे 120 क्वेश्चन है, या फिर यहाँ पे ये पेपर में आपके 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन है, तो 100 क्वेश्चन में से आपने अभी 70 क्वेश्चन को अटेंड किया है, बाकी के क्वेश्चन को अटेंड नहीं किया है। तो जितने भी अटेंड किए हैं वो आपको अलग कलर में दिखाएँगे, जितने आपने रिव्यू किए हैं वो अलग कलर में होंगे, और जितने आपने नॉट आंसर्ड है वो भी अलग कलर में होंगे। ऐसा सभी आप देख पाएँगे यह जो दो सामने वाले तीर है उसके द्वारा। इसके बाद है बुकमार्क का बटन। सबसे ऊपर राइट अपर कॉर्नर में जो बटन है दैट इज फॉर बुकमार्क। यह कोई भी क्वेश्चन को आपके एप्लीकेशन के अंदर, आपके मोबाइल इंस्ट्रूमेंट के अंदर वो सेव कर देगा। Bookmark and save in your device. तो बेसिकली ऐप के अंतर्गत इतने स्पेसिफाइड फीचर है जिसको कि आप इजीली यूज कर पाए, यह हेतु से यह वीडियो बनाया गया है। Thank you, thank you all.